Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ONGC के बारे में, लेकिन शुरू करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहली रिक्वेस्ट कि अगर आप डीमेट अकाउंट या ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक आपके लिए दिया गया है। और दूसरी चीज़ कि अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर लीजिएगा। उससे क्या होगा, उससे होगा ये कि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाया करेंगी। दोस्तों, ONGC last trading session में थर्सडे के दिन 119.10 की प्राइस के ऊपर ओपन होने के बाद 123.80 के अपर सर्किट को इसने ब्रेक कर दिया था। I don't think so upper circuit तो नहीं, लेकिन हाँ hundred hundred twenty three point eight zero का हाई बनाया पूरे इंट्राडे में। अपर सर्किट दोस्तों 130.80 का लगा था, लोअर सर्किट 107.10 का लगा था। दोस्तों, इस तेज़ी के पीछे का की वजह क्या है? इस तेज़ी के पीछे का सबसे बड़ा कारण है एक बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ी खबर। उस खबर को मैं आपको बहुत इजी तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। टोटल वॉल्यूम अगर हम देखें तो two crore seventy two lakh forty two thousand six hundred thirty seven trade किया गया और इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है one lakh fifty three thousand six hundred sixty eight crore रुपए और इसका फिफ्टी टू वीक हाई है one hundred twenty eight point five zero का, लो है sixty four point one zero का। अब बाकी के पैरामीटर्स किसी दूसरे टाइम देखेंगे, अभी हम सीधे बढ़ रहे हैं खबर की तरफ। खबर क्या है? ओके, तो खबर को समझने के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ONGC, जैसा कि आपको इसका फुल फॉर्म पता होगा, oil and natural gas corporation. इसके स्टॉक प्राइस में हमें सडन राइज जो देखने को मिला था, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इकरा ने इस कंपनी के नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को ए ए ए रेटिंग दे दिया है। जी हाँ, बहुत बड़ी खबर है। जी हाँ, अपने आप में बहुत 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 बड़ी खबर है। एनसीडी, जैसा कि आपको पता है, ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो किसी कंपनी को अलाउ करता है फंड को रेज करने के लिए। तो अगर oil and natural gas corporation यानी ONGC अपने एनसीडी होल्डर्स को प्रॉपरली टाइमली पेमेंट करता है, यानी उसकी क्रेडिबिलिटी अगर अच्छी है, तो डेफिनेटली इसको ए ए ए रेटिंग देना तो बनता है। तो शायद यही सोच करके इकरा की तरफ से इनके नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के लिए ए ए ए ट्रिपल ए की रेटिंग दिया है और जिसकी वैल्यू है टोटल एनसीडी वैल्यू 7500 करोड़ रुपए, राइट। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी खबर थी, इसी के चलते हमें ये तेज़ी देखने को मिली है, राइट।
Okay दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, research and broking firm ICICI Direct ने भी इस कंपनी के स्टॉक प्राइस को लेकर के वन, अ, टू हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ का टारगेट अपर साइड से दिया हुआ है। ये बात भी आपको नोटिस कर लेना चाहिए। और कल के दिन यानी थर्सडे को मैक्सिमम ये ऊपर के साइड से अगर हमने आपको देख बताया ही कितना हाई बनाया था, तो आप उसी से कंपेयर कर सकते हैं कितना परसेंट है, आप खुद भी निकाल सकते हैं। 214 माइनस इसका लास्ट ट्रेडिंग, अ, सेशन में हाई क्या था अपॉन, अ, ओरिजिनल वैल्यू इंटू 100 करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कितना परसेंट ऊपर का टारगेट दिया जा रहा है। ONGC की एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम है ONGC विदेश लिमिटेड, यानी OVL limited. OVLL का मतलब लिमिटेड ही है, तो ONGC विदेश लिमिटेड ये प्लानिंग कर रहा है 700 मिलियन डॉलर रेस करने का ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स के माध्यम से as syndicated loan. Syndicated loans के रूप में 700 मिलियन डॉलर रेस करना चाहता है। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि ये चालाकी लगा रहा है इसलिए क्योंकि इंटर, इंटरनेशनल मार्केट में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है इसमें काफ़ी डाउन चल रहा है और इसी के चलते ये चाह रहा है कि ओवरसीज़ इन्वेस्टर से 700 मिलियन डॉलर इन सिंडिकेटेड लोन्स के रूप में आ, जुटा ले, कलेक्ट कर ले और जो पुराने इनके लोन्स हैं, आ, उनको ये रिटायर यानी उसको हटा देना चाहता है, ताकि उस पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट इनको ज़्यादा देना पड़ता है वो हट जाएगा, तो फिर उसके अब नया आ जाएगा तो उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कम देना पड़ेगा। चालाकी देख रहे हैं, चलिए हर कोई अपने बिजनेस में चालाकी लगाता है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ गलत नहीं है, बिल्कुल सही है। दोस्तों यहाँ पे 700 मिलियन डॉलर का जो इन्होंने ऑप्शन चूज़ किया है ओवरसीज़ मार्केट से रेस करने का, इसमें 200 मिलियन डॉलर जो है ग्रीन शू ऑप्शन है, यानी 200 मिलियन डॉलर की ज़रूरत पड़ी तो और इसमें रेस किया जा सकता है, ये भी इसी में इंक्लूडेड है, राइट। तो दोस्तों ये जो है इस कंपनी ने बैंक्स को, अलग-अलग बैंक्स को इन्हों नोटिफाई कर दिया है, रिक्वेस्ट किया है बेसिकली कि वो इस अपने अपने प्रपोजल्स इस पूरे ऑफर में पार्टिसिपेट करने के लिए इनपुट कर सकते हैं और उसके बाद जो है आगे देखा जाएगा, जो कुछ होगा हम लोग आगे डिस्कस करते रहेंगे। लेकिन यही खबर थी दोस्तों, ये खबर आपको समझना ज़रूरी था। I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन मैं समझाने में सक्सेसफुल रहा। अगर ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को और अपना ख्याल रखिए। I will meet you with next video.